apple को काट के रखते हैं तो वो ब्लैक या ब्राउन हो जाती है, ये हम सबको पता है। तो हम सबको क्या नहीं पता है हम वो डिस्कस करेंगे। सीधी सी बात है, जब हम apple को कट करेंगे तो हम उसके टिश्यू को भी डैमेज करेंगे, टिश्यू डैमेज होगा तो ऑक्सीजन इंट्रोड्यूस होगा एनवायरनमेंट की एयर से। जब ऑक्सीजन हो गया सेल के अंदर इंट्रोड्यूस, तो अब सेल के पास ऑक्सीजन है, सेल के पास अपने खुद के एंजाइम्स डेफिनेटली होते हैं, हम सबको ये अच्छे से पता है। तो हम देख सकते हैं कि क्लोरोप्लास्ट जो कि हर कहीं ना कहीं प्लांट में, टिश्यूज़ में और सेल्स के अंदर कुछ मात्रा में प्रेजेंट होता ही होता है, उसके अंदर एक polyphenol oxidase enzyme होता है जो कि रैपिडली ऑक्सीडाइज करना शुरू कर देता है phenolic compounds को। अब ये phenolic compounds apple में नेचुरली प्रेजेंट थे। अब ये phenolic compounds इनकी वजह से चेंज होने शुरू हुए, चेंज इतने हुए कि ये o-quinone बन गए, o-quinone बन गए तो ये कलरलेस से ब्राउन हो गए, क्योंकि जो o-quinones बने थे वो जाकर रिएक्ट करेंगे amino acids के साथ, proteins के साथ और बनाएंगे कुछ ब्राउन कंपाउंड। तो ये हो गई हमारी ENZYMATIC BROWNING, क्योंकि ये हुई है एंजाइम की वजह से।